सूरत के डुमस समुद्र में आज एक किशोर डूब रहा था। इसी बीच वहां गश्त कर रही पुलिस को जानकारी हुई तो अग्निशमन विभाग की मदद से दो घंटे की मशक्कत के बाद 16 वर्षीय किशोर को बाहर निकाला गया। डुमस पुलिस स्टेशन और होमगार्ड के जवानों द्वारा आज दरिया गणेश बीच और गोल्डन बीच पर भारी गश्त और पुलिस घेरा बनाए रखा गया है। डुमस समुद्र तट पर सूरत शहर के हजारों पर्यटक जाते हैं। हालांकि समुद्र में नहाना सख्त मना है, फिर भी बहुत से लोग समुद्र में नहाते हैं। दो घंटे की मशक्कत के बाद नाबालिग को बचा लिया गया। आज एक 16 साल का नाबालिग जो अपने भाई के साथ पैदल जा रहा था, नहाने के लिए डुमस समुद्र में गिर गया और समुद्र में ज्वार के कारण पानी की मात्रा प्रचंड थी। ऐसे में नाबालिग तनाव में आ गई और डूबने लगी। डूबने की जानकारी मिलते ही डुमस तट पर गश्त कर रहे पुलिस और होमगार्ड जवानों ने डूबते हुए नाबालिग को बचाना शुरू किया। 16 साल का एक नाबालिग समुद्र में काफी दूर तक बहता रहा था। लिहाजा पुलिसकर्मियों और फायर ब्रिगेड के जवानों ने दो घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद नाबालिग को बचा लिया गया है और नाबालिग को इलाज के लिए सिविल अस्पताल में स्थानांतरित कर दिया गया है। 108 आपातकालीन एम्बुलेंस कर्मियों द्वारा प्राथमिक उपचार किया गया। सगीर ने बताया कि वह मूल रूप से अलीगढ़ का रहने वाला है और एक दिन पहले ही अपने भाई के साथ वहां रिश्तेदारों के यहाँ रहने आया था। जब वह अपनी मौसी के बेटे के साथ डुमस समुद्र तट पर आया तो समुद्र में नहाने नहाते समय पानी में डूब गया। बाद में डूबते हुए युवक को इलाज के लिए एम्बुलेंस द्वारा सूरत नई सिविल अस्पताल में स्थानांतरित किया गया। डुमस पुलिस की सतर्कता, समुद्र तट पर कड़ी मशक्कत और फायर ब्रिगेड विभाग की त्वरित प्रतिक्रिया के कारण एक नाबालिग बच्चे को मरते बचा लिया गया, जिसकी तट पर मौजूद लोगों ने तालियां बजाकर सराहना की।